हिंदी बाइबिल मेसेज प्रेयर सेंटर में आपका स्वागत है रोजाना हजारों लोग हमारे साथ सुबह शाम की प्रार्थना में शामिल होते हैं तथा बहुत लोग हमारे प्रेयर टावर के माध्यम से रोजाना प्रार्थना करवाते हैं लगातार प्रार्थना में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें से भरते हैं हमारे लिए मार्ग बनाती हैं तिसलिए आईए मिलकर हम परमेशोर के वचन को सीखें और परमेशोर से प्रार्थना को करें और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि परमेशोर आपको अधिक देंगे या फिर परमेशोर आपको उचे पर न्यूक्त करेंगे उ इसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य है अच्छे और विश्वास योग्य दास, तो थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तूओं का अधिकारी बनाऊंगा, अपने स्वामी के आनन्द में सह भागी हो, आमीन. यहाँ पर हम देखते हैं, कि स्वामी अपने सेवक से, अपने दास से कहता है, कि धन्य है यही विश्वास योग्य दास, तो थोड़े में विश्वास योग्य रहा, इसलिए मैं तुझे अधिक वस्तूओं पर अधिकारी ठहराता हूं, आपने स्वामी के आनन्द में सह से, मैं तुझे अधिक चीजे देता हूं, मैं तुझे उचे पर न्यूक्त करता हूं, मैं तुझे अधिकारी बनाता हूं, पर क्यों, कारण क्या है, क्योंकि यह सेवक विश्वास योग्य है, लिका है, हे विश्वास योग्य सेवक, तो थोड़े में विश्वास योग्य दोस्तों इसी प्रकार से आपको भी विश्वास योग्या निकलना है, थोड़े में, जो कुछ परमेश्चन ने आपको दिया है, जो कुछ भी आपके पास है, आपको उसे सही से मैनेज करना है, सही से मैनेज करना है, और यदि आपने उसे सही से मैनेज नहीं किया, सब कुछ खराब हो जाएगा, आपके पास जो है वो भी आप खोद होगे, तो इसलिए आपको क्या करना है, आपको अपनी चीजों को सही से मैनेज करना है, जो कुछ परमेशन ने आपको सौपा है, इस स्वामी को, इस स्वामी ने इस दास को कुछ सौपा था, और ये उसमें विश्व वास योग्य निकला, क्योंकि इसने उसे अच्छे से मैनेज किया, उसका अच्छे से प्रवंदन किया, आज साम में मैं आपको उटसाइद करना चाहूंगा, कि जो कुछ परमेशन ने आपको दिया है, अब क्या दिया है परमेशन ने आपको परिवार दिया है, परमेशन परमेशन ने आपको उद्धार दिया है, परमेशन ने आपको आत्मिक जीवन दिया है, परमेशन ने आपको जॉब दिया है, परमेशन ने आपको बिजनिस दिया है, परमेशन ने आपको मिनिस्ट्री दिया है, परमेशन ने आपको धन दौलत दिया है, परमेशन ने आपको ये सरीर दिया है परमेशन ने जो कुछ भी आपको दिया है ये समय दिया है परमेशन ने आपको जो कुछ भी परमेशन ने आपको सौप है आपको दिया है आपको उसमें विश्वास योग्यन निकलना है आपको उसको अच्छे से मैनेज करना है उसका दुरुपयोग नहीं करना, बलकि उसका सदुपयोग करना है, उसको सही से इस्तिमाल करना है, जो कुछ परमेशन ने आपको दिया है, उसे आपको संजो कर रखना है, उसे आपको संभाल कर रखना है, उसे आपको बढ़ाना है, उसे आपको नस्ट नहीं करना, उसे आपको निकलना होगा और जब आप विश्वास योग्या निकलेंगे परमेश्व का वचन कहता है कि मैं तुझे आगे बढाऊंगा मैं तुझे अधिकारी ठहराऊंगा मैं तुझे अधिक दूंगा आपने स्वामी के आनंद में सहबागी होजा आपके लिए परमेश्व सव को मनाएगा यदि आप विश्वास योग्य निकलना है उसको आपको सही से प्रवंदन करना होगा लेकिन बहुत सारे भाई बेहन हैं जो समझ नहीं पाते कि परमेशन ने उन्हें कुछ दिया है और इसका एक दिन हिसाब लिया जाएगा आपको इसमें विश्वास योग् इसलिए वे जो कुछ उनके पास है या फिर जो उन्हें दिया गया था उसे भी खो देते हैं जैसे हम लोग लुकर अचेसु समझार उसके पंदरा अध्याई में पढ़ते हैं 13 और 14 पद ये दिया पढ़ेंगे तो वहाँ पर कुछ इस परकार से लिखा है कि और बहुत दि दिखा था एक पिता के दो संताने थी और छोटे वाले ने अपने हिस्से को मांग लिया था अपनी धन संपत्ति को अपने हिस्से के संपत्ति को मांग लिया था और उसने उस संपत्ति का क्या किया वो दूर देश गया और उसने उस संपत्ति को कुकर्म में गलत कामों में इंजॉई करने में उड़ा दिया और अंत में लिखा है कि वो कंगाल हो उसके पास कुछ भी नरा तो क्या हुआ यहां पर इसने उस पैसे का मिसमेनेज कर दिया गलत प्रवन्दन किया इसने इसने उसको सही से मैनेज नहीं कर पाया उस धंदौलत को इसने उसे उड़ा दिया गलत कामों में यूज कर दिया इसने जो कुछ इसके पास था जो यह अपने पिता के घराने से लेके गया था वो भी उसने खो दिया लिखा है कंगाल हो यदि आप को जो परमेशन ने सौपा है यदि आप उसका परबंदन सही से नहीं करते हैं यदि आप उसे मैनेज नहीं कर पाते हैं तो वो भी आप से ले लिया जाएगा वो भी आप खोदोगे तो अस सुबह में मैं आपको उसाइट करूँगा यदि आप अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं यदि आप उचे पर न्यूक तो होना चाहते हैं यदि आप चाहते हैं कि परमेशन आपको अधिक दे परमेशन आपको आगे बढ़ाए तो जो कुछ परमेशन ने पुजन करना होगा, आपको इस सरीर को सही से मैनेज करना होगा, अपने सरीर की आपको देख भाल करनी होगी, कुछ ऐसी चीजों का सेवन आपको नहीं करना है, जो आपको नुकसान पहुंचाते हैं, आपको अपने सरीर का मैनेज करना होगा, प्रवंदन करना होगा, देख करनी होगी इस सरीर के परती आपको विश्वास योग्या निकलना होगा परमेशन ने आपको धन दिया है उस धन के लिए भी आपको विश्वास योग्या निकलना है उसको आपको मैनेज करना पड़ेगा ऐसा नहीं कि जो कुछ परमेशन ने आपको दिया है आपने उसे उड नहीं आपको उसको मैनेज करना होगा ये जो उद्धार परमेशन ने आपको दिया है इसको आपको बहुमल्य समझ कर इसके परती आपको विश्वास योग्य निकलना होगा न कि तुछ इसे न जाने ये उद्धार ये बहुमल्य चीज परमेशन ने आपको दिया आत्मिक जी आपको आगे बढ़ना है जैकि गलती उनकी है, उन्होंने अपने रिस्ते को सही स्थे मैनेज नहीं किया, अपने रिस्ते को वो समझ नहीं पाए, उस रिस्ते के परती वे विश्वास योग्यां नहीं निकल पाए, इसलिए आज परिशान हैं, निरास हैं, दुखी हैं, चिंदी तो, लेकिन आज परती विश्वास योग्यां निकलना है, यदि आपको जॉब दी गई है, उससे आप मैनेज करें, यदि आपको बिजनिस दिया गया है, उससे आप अच्छे से मैनेज करें, यदि आपको मिनिस्टरी दी गई है, उससे आप अच्छे से मैनेज करें, पर मैं इस और एक दि जो कुछ परमेशन ने आपको सौंपा है, उसे सही से मैनेज करें, उसका मिस्यूज न करें, उसका अच्छे से यूज करें, और उसमें वैल्यू को एड़ करें, उसे आगे बढ़ाते चले जाएं, जब आप इस परकार करेंगे, बाइबल कहरी है, कि हे मेरे विश्वास योग्य दास, तो थोड़े में विश्वास योग्य रहा, इसलिए मैं तुझे अधिक दूँगा, मैं तुझे अधिकारी बनाऊंगा, तुझे उचे पर न्यूक्त करूँगा, बैस जो आपके पास है, उसमें आपको विश्वास योग्य निकलना है, स आप उसको जॉइन कर सकते हैं और हमारी जूम मीटिंग में सामिल हो सकते हैं। रावा प्रेयर करी और मैं बहुत खुश्यू मुझे ऐसा लगा कि परमेशन मुझे छुआ मुझे बात की मुझे नहीं पता हैं। ऐसा लगा जैसे परमेशन में में को छुआ मेरे सारे पापो को शमा कर दिया। में परमेशन से रोज प्रेटे गदी थी परमेशन मुझे रोज प्रेटेशन मुझे रहा दिखाएं। मुझे गडाइड कीजी, मुझे क्या गलत है, मुझे नहीं पर्मेशन है, मुझे छुआ, मुझे ऐसा फीरोर बहुत खोश होँ, प्रमेशन में संबाद कर, बहुत खोश हो, तैंकी चीज़स, तो बहुत धनेवाद करती, गोटी-गोटी धने, आपका बहुत धने बाद किती। पिता परमेशाद मेरी गुणाहों को मापके आपका बहुत भुछ धने बाद है। और दबी के मसीए हमेदी सिस्टar, आपका धन्यवाद जब मैं तूच आती हूँ, तो मैं आपकी प्रेयर सुनती हूँ, मुझे बहुत हलक़ी होता है, बहुत हलक़ी होता है, आपको बहुत बहुत दखन्यवाद है, जै मसीडे. आईए मिलकर हम प्रात्ना करेंगे, आप मेरे साथ मिलकर अपने विश्यों के लिए प्रात्ना करें, आईए मिलकर हम प्रात्ना करें, प्रभु ये श्मसी हम आपका धनिवाद देते हैं, सुन्दर से पल के लिए प्रभु हम आपका आदर करते हैं, आपका सम्मान करते हैं, आपकी तारीप और आपकी जयजयकार करते हैं पिता, क्योंकि आप इसके योगे हैं, पिता आपका धन्यवाद कि आप भले और अच्छे पिता हैं, आप हमसे प्यार करने वाले पिता हैं, हमारी क्यार करने वाले पिता हैं, मैं आपका धन्यवाद करती हूँ कि आप हमारी प् झारिस बनाये कुड़ावन मैं आपका धन्यवाद करती हूँ प्रभू कि तूने हमें बहु मूल्य समझा और अब तेरी द्रिस्टी में प्रभू हम बहुत ही बहु मूल्य और कीम्ति हैं थैंक यू फादर हमें वैल्यूबल बनाने के लिए मैं धन्यवाद देती हूं इसु और पहुत सारे बाहे Beहन परभू जिस समय भरात्न में शामिल है प्रभ Shiv आग जण को पिता आज यह नही दिन दिखाया है और लिए धन्यवाद प्रभू जड़ी भाई बही पहली बार अस प्रातन में शामिल है प्रुब्ल्म थालोसा जारे तो रहती हों आपका पवित्रात्मा जो साहियक के रूप में आपने हमें दिया है बाँ मैं धन्यवाद करती हूँ उस कीमती साहियक के लिए प्रभु जो तुने दिया है जिसकी साहित और मदद के द्वारा हर दिन परमेश्वर हम पौफेक्टनिस की और बढ़ रहे हम सिद्धताई की और बढ़ रहे हैं मैं धन्यवाद देती हूँ यशू क्योंकि ये आपका पवित्रात्मा है जो हर एक के हिर्दय को कायल करता है मैं धन्यवाद देती हूँ आज के वचन के लिए उस जीवित और सामर्थी वचन का आदर करते हैं पिता We respect your word Father Thank you चीज उस प्रभू आज हमारे साथ जितने भी लोग हैं बड़े ही ध्यान से परमिश्व पिता अपने कानों को खोल कर अपने हिर्दय को खोल कर उन्होंने आपके वचन को ग्रहन किया है Father इस वचन को ग्रहन करते ही वो revival प्रभू जी वो revelation परमिश्व पिता आपके लोगों के अंदर आच चुका है परमिश्व और उस revelation को प्रभू जी वो जीने पाएं पिता मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभू जब हम आपको अपने life में पहले स्थान में रखते हैं परमिश्व पिता जब हम आपके plans में आपकी योजना में शामल होते हैं परमिश्व पिता तो बड़े बड़े आश्चेरे कर्म और बड़ी योजनाएं प्रभू आप हम लोगों उचे पर न्यूक्त करते हैं अधिकारी बनाते परमिश्व ये इसलिए होने पाता है प्रभू जब कि जो तुने उन्हें सौपा है उसके प्रतिव विश्वासियोग रहे मेरे प्रभू आज हर एक के life के faithful होने के लिए प्रातन करते हैं परमिश्व जो कुछ भी परमिश् कारिय के लिए अपनी जौब के लिए अपने बिजनस के लिए जो कुछ भी आपने उनके हातों में सौपा है उसके लिए faithful होने पाए हर एक जन प्रभू faithfulness को अपने जीवन में जी सके परमिश्व पिता प्यारे कुदावन मैं प्रातना करते हूं प्रभू ये प्रभू अ प्रभू अपने अधिकारियों के लिए प्रभू ये शुमसी प्रभू आपके ये लोग जो आपके डर्भे में चलते हैं विश्वास योगी होने पाए हैं प्रभू तूने प्रभू परिवार, बच्चे, प्रभू जौप और परमिश्व पिता बहुत सारे चीचे अपने परिवार को मैनेज करने पाए, अपने बच्चों को मैनेज करने पाए, अपने हजबन और वाइफ को मैनेज करने पाए, अपने मात पिता को मैनेज करने पाए, जो कुछ आपने इनके जीवन में सौपा है प्रभू, मैं दुआ करती हूं पिता, यदि आज इनकी प्रभु जब पिता हम तेरे सम्मु को पस्तित हो तो परमेश्वर एक बहुत ही मीठी और सुन्तर और प्राउड वाली वानी परमेश्वर तेरे लोगों तक पहुंचे प्रभु जो कुछ भी आज आपने इने सौंपा है प्रभु खुदा युसे मैनेज कर सके और प्रभु एक अच्छी वानी प्रभु आपके प्रभु जी उत्साहित करने वाले वच्चन प्रभु आपके लोग को मोटिवेट कर सके और प्रभु ये दूसरों के लिए एक बहुत बड़ा आइडल एक्जाम्पल प्रभु सेट कर सके खुदा धन्यवाद एक फेट्फुलनेस पर प्रभु जी आप अच्छा जॉब देकर इन्हें ब्लेस करें परमेश्व प्रभु जी कुदावन मैं प्रातन करते हूं आज जितने लोग बीमार हैं प्रभु यदि प्रभु आज वो अपने शरीर को मैनेज नहीं कर पाएं प्रभु अपने खान पान के द्वारा प्रभु उसे यह अपनी जीवन में प्रभु जी आने देने वाले हो सके पिता और जो इनके जीवन के लिए इनके शरीर के लिए लाबदायक नहीं है उसे अपने जीवन से कैंसल करने पाएं पिता प्रभु यह अपने शरीर को मैनेज कर सके पिता होने दीजे प्रभु ज जो एडिक्शन में पढ़ें येश्यु के नाम से अग्या देते हैं इनके जीवन से बुरी आदते बुरी लथे येश्यु के नाम से चली जाएं खुदावन आज ये नौजवान बच्चे फ्री होने पाए हर प्रकार के एडिक्शन से और खुदावन तेरी संगती में प्रभू इन्हें मैनेज करना है जिस बात के लिए फेट्फुल होना है प्रभू आज आप इनसे बातशीत करें पिता अपने प्रभू अपने प्रकाशन के दुआरा प्रभू और इन्हें गहराई में लेकर जाएं प्रमिश्वर प्रभू आज जितने भी लोग बीमार है प्रभू येश्यू के नाम से cancer, tumor, paralyzed, प्रभू हर प्रकार के रोग जो इनके शरीर को बीमार कमजोर और मृत्यू की ओले कर जा रहे हैं इसी वक्त हम उन्हें जड़ से खतम होने की आज्या देते हैं उन रोगों को कहते हैं जाओ इनके शरीर को छोड़कर, इनकी हड्यों को छोड़कर, मांसपेशियों को छोड़कर, इनके अंदरूनी अंगों को छोड़कर, बीमारियां जाओ येश्यू के नाम से I command every sickness, get out in the name of Jesus, I rebuke sickness, I rebuke pain, I rebuke stress in the name of Jesus Christ, get out in the name of Jesus Father, thank you for your complete healing, thank you Jesus for your healing, धन्यवाद प्रभू आपकी चंगाई के लिए, जो आपने अपने लोगों को दिया प्रभू, thank you Father, धन्यवाद आज की सुभा में, जिस काम पर हात लगाएं, वो काम सफल हो, जो योजना ये बनाएं, वो योजना सफल हो, प्रभू जो भी मार की रुक हमारे साथ जुड़े है, खुदावन, पिता, आप उन्हें इस बुजर्गी की अवस्था में प्रभू, और अच्छा स्वास्त दे प्रभू, ताकि बहतों के लिए प्रभू एक्जाम्पल बन सके, और बहतों को तेरे वचनों की शिक्षा में बढ़ा सके, पिता, नौज आप उनके उसकारिये में सफलता प्रदान करें, धन्यवाद करते हैं, येश्यू के नाम से हम स्प्रात्न को मांगते हैं, सुने और ग्रहन करें, आमेन, आमेन और आमेन